भाजपा विधायक टी राजा सिंह हैट्रिक लगाने के बाद हमारे साथ हैं। बहुत बहुत शुभकामना आपको। ये किस वजह से हुआ?
जनता का आशीर्वाद, जनता का आशीर्वाद जिस प्रकार से 14 में 18 में जो मुझे मिला था, उससे और ज्यादा आशीर्वाद 2023 के चुनाव में मिला है। इतना बड़ा आशीर्वाद क्यों मिला है? क्योंकि मुझे हराने के लिए एमआईएम, कांग्रेस और बीआरएस तीनों ने एक ऐसी रचना रची थी, एक ऐसा चक्रव्यूह रचा था कि राजा सिंह को किसी भी हाल में हराना है। यानी तीन चोरों ने मिलकर, तीन चोरों ने मिलकर एक ऐसा षड्यंत्र रखा, यहां तक के बूथ में जो ऑफिसर बैठता है वहां पर मुस्लिम्स को अपॉइंट किया गया। हर बूथ पर लगभग 135 बूथों में हमारे माइनॉरिटी को वहां पर अपॉइंट किया गया। क्यों? रीजन? क्योंकि पोलिंग कम हो, पोलिंग स्लो हो, यानी एक माइनॉरिटी फैक्टर को भी उन्होंने यूज किया, धनबल का उन्होंने भरपूर उपयोग किया। हर जगह पर जहां जहां वो लोग मुझे हराने के लिए प्लान कर सकते थे सभी प्लान किए। लेकिन देखिए आज देखिए गोशा महल की जनता ने इतना भरपूर बाहर निकालकर पोलिंग की कि इक्कीस हजार।
राजा सिंह जी, सवाल ये है, आपने कई बार ऑफ द रिकॉर्ड कहा कि बाहरी शक्तियां भी मुझे हराने में लगी हुई थी। वो बाहरी शक्तियां कौन? देश के बाहर की शक्तियां भी आपको हराना चाहती थी?
देखिए, मुझे हराने के लिए अमेरिका में एक मीटिंग होती है जहां पर असदुद्दीन ओवैसी जाता है, वहां पर बहुत सारे इस्लामिक कंट्रीज से लोग जमा होते हैं। चर्चा गोशा महल विधानसभा, चर्चा राजा सिंह को हराने के लिए। वहां की जितने लोग बैठे थे वो टोटली फाइनेंशियली असदुद्दीन ओवैसी को सपोर्ट करते हैं। असदुद्दीन ओवैसी हर वो वोटर को कितने पैसे में खरीदना है वो प्लान करता है, यानी अदर अदर कंट्रीज से भी वो पैसा कलेक्ट करता है, बीआरएस के कैंडिडेट से पैसा कलेक्ट करता है।
यानी ये बड़ी खबर आप दे रहे हैं कि इस्लामिक कंट्रीज के लोग और वहां बैठे जो नुमाइंदे हैं वो भी राजा सिंह को हराना चाहते थे।
बिल्कुल, मैं होना है तो आपको लिंक भेज सकता हूं कि वहां पर किस प्रकार से मीटिंग हुई थी और वहां पर क्या मेरे विषय पे बात हुई थी, वो भी मैं आपको प्रूफ दे सकता हूं। सारे के सारे लोग, बहुत सारे इस्लामिक कंट्रीज से लोग ये प्लान कर रहे थे कि राजा सिंह को हराना है, वो सारे के सारे वहां पर बैठकर तेलंगाना के माइनॉरिटीज को वो वहां पर अपडेट कर रहे थे। गोशा महल विधानसभा में लगभग 3000 से ज्यादा मौलवियों को अपॉइंट किया गया हर मस्जिद में। हर मस्जिद में बैठना है आपको, एक ही काम करना है, आपको डोर टू डोर जाना है, जहां पर माइनॉरिटी है वहां जाकर उनका ब्रेन वॉश करना है राजा सिंह के खिलाफ।
आपने ऑफ द रिकॉर्ड मुझे बताया कि पाकिस्तान में बैठा दाऊद इब्राहिम, उसकी भी नजर गोशामहल सीट पर थी और दाऊद इब्राहिम भी ये चाहता था कि राजा सिंह की हार हो।
कईयों ऐसे आतंकी संगठन हैं जो पहले से ही उनके निशाने पर मैं रहा हूँ। और ऑफ द रिकॉर्ड जैसे हमें सोशल मीडिया के माध्यम से पता चलता है कि पाकिस्तान में बैठे हुए उन तमाम टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन भी चाहते थे कि राजा सिंह हार जाए। क्यों भाई, आखिर हमारे ऊपर ही क्यों इतनी निगाहें? भाई जब तुम्हारा अकबरुद्दीन ओवैसी बोलता था तो कुछ नहीं, असदुद्दीन ओवैसी बोलता था तो कुछ नहीं, अगर हमको काउंटर में अगर कुछ बोले तो हमारे को मारने का षड्यंत्र, और बैठे हुए आतंकवादी और ऐसे ऐसे आतंकवादी बैठकर हमारे ऊपर प्लानिंग करते हैं हराने के लिए, तो इतना क्यों? मैं पूछना चाहता हूं, यानी तुम अगर बोलते हो तो कुछ नहीं, अगर हम बोलते हैं तो इसको मार दो, इसके खिलाफ प्लान करो। दाऊद इब्राहिम को क्या पड़ी है, वहां बैठकर वो प्लान करता है। मैं तो कहता हूं कि असदुद्दीन ओवैसी और दाऊद इब्राहिम का भी कहीं ना कहीं कलेक्शन है, कहीं ना कहीं इनका कनेक्शन है। अगर उसका फोन ट्रैप करेंगे, अगर उसका कॉल लिस्ट निकालेंगे तो कहीं ना कहीं वो कहीं ना कहीं फिट दिखेगा वो।
तो आप इन लोगों को क्या कहना चाहते हैं, क्या चुनौती देना चाहते हैं?
भले ही तुम लोगों ने कितनी क्यों ना ताकत लगाई, धन बल की ताकत लगाई, हर वो प्रकार का तुम लोगों ने वोटर को खरीदने का प्रयत्न किया, बूथ को कैप्चर करने का प्रयत्न किया, बूथ में पोलिंग कम करवाने का प्रयत्न किया, लेकिन इक्कीस हजार से ज्यादा मेजोरिटी से मैं मेरी जीत हुई। यानी तुम लोग अब ये डिसाइड कर लो, राजा सिंह को तुम्हारे बाप का बाप भी है तो हरा नहीं सकता, ये तुम लोग डिसाइड कर लो।
एक सवाल है कि आपकी भी मार्जिन बढ़ी, आपकी पार्टी की सीटें भी बढ़ी, लेकिन हार का कारण क्या रहा? आप लोग इतना पिछड़ क्यों गए?
पिछड़े नहीं, हम लोग आगे बढ़े हैं। 2018 2014 का आप रिजल्ट देख लो, 2014 में हमने पांच जीती थी, 2018 में हमने एक जीती थी, 2023 में हमने आठ जीती है, यानी हमारी बढ़ोतरी हो रही है। और ठीक है, कांग्रेस के मैनिफेस्टो में जनता ट्रैप हुई है तेलंगाना की, छह महीने में जनता को पता चल जाएगा ये सिर्फ पेपर के हद तक ही इनका मैनिफेस्टो था, इनके ऑफर थे। छह महीने में जनता को पता चल जाएगा ये कांग्रेस धोखेबाज है, ये कुछ नहीं देने वाली। ये ऑलरेडी केसीआर ने जाते जाते छह लाख करोड़ का कर्जा कर दिया है तेलंगाना पर।
यानी आप कह रहे हैं कि जनता जान जाएगी और अगली बार यहां कमल खिलेगा।
हंड्रेड परसेंट दो हजार अट्ठाईस में भारतीय जनता पार्टी की सरकार तेलंगाना में बन रही है, डबल इंजन की सरकार तेलंगाना में बन रही है। और ठीक है, अठारह तो दूर है, चौदह चौबीस में देख लो आप, पार्लियामेंट चुनाव है, आज चार है, हम डबल होंगे। यानी तेलंगाना राज्य में हमारे भारतीय जनता पार्टी बढ़ रही है, बढ़ोतरी हो रही है हमारी, बिल्कुल बढ़ोतरी।
बढ़ोतरी हो रही है, तो सरकार भी अगली आपकी होगी।
सरकार भी हमारी होगी, डंके की चोट पे होगी जी, पूरा भरोसा हंड्रेड परसेंट।
अच्छा, पूरा भरोसा। तो राजा सिंह लगातार ये जीत रहे हैं, तो राजा सिंह की जिम्मेदारी भी बढ़ेगी पार्टी में, पार्टी की नजर आप पर है, जिम्मेदारी दी जाएगी आपको।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के अधिकारीगण, केंद्रगण, सभी लोगों का आशीर्वाद, मुझ पर है और स्टार प्रचारक में उन्होंने मेरा नाम डाला था। यथाशक्ति अनुसार जहां जहां मैं जा सकता था मैंने प्रचार किया और जहां मैंने प्रचार किया है वहां पर भी एक सीट हमने जीती है। और पार्लियामेंट चुनाव में भी
तो भविष्य के आप प्रदेश अध्यक्ष हैं तेलंगाना के?
देखिए, हमारे पास व्यक्ति डिसाइड नहीं कर सकता है कि कौन क्या बनेगा। व्यक्ति का कार्य जो पार्टी जिम्मेवारी देगी हम उसको सर आंखों पर लेंगे और सेवा करेंगे पार्टी की।
मिले तो ज़िम्मेदारी लेंगे। किशन रेड्डी ने मुलाकात आपसे की तो इसका मतलब तो यही समझा जाए कि प्रदेश अध्यक्ष आपके घर पहुंचा तो ज़िम्मेदारी तो आपको मिलने ही वाली।
बिल्कुल, किशन रेड्डी जी आज अभी थोड़ी देर में आने वाले हैं, मुझे आशीर्वाद देने वाले हैं और यानी वो जो हमें आदेश देंगे उस आदेश का हम आज्ञा का पालन करेंगे।